उनके सामने उनके बेटे की लाश थी जो जगह जगह से कटी हुई थी और उन्हें इस चीज का यकीन ही नहीं हो रहा था कि उनका बेटा अब इस दुनिया में नहीं है। गौरव को गौरव की गर्लफ्रेंड ने ही मारा था, just because she was a sex addict, और गौरव उसे वो फिजिकली प्रोवाइड नहीं कर पा रहा था जो वो चाहती थी। गौरव बचपन से ही स्मार्ट था, वो पढ़ाई में भी हमेशा आगे रहता था स्कूल में। उसके जितने भी दोस्त थे उन सभी का ये कहना था कि वो हमेशा बस हंसी मजाक करते रहता था। उन्होंने उनकी पूरी जिंदगी में कभी भी गौरव को स्ट्रेस्ड या फिर सैड नहीं देखा था। तो एक इतने खुश इंसान के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ थर्टीएथ जनवरी 2024 को कि जब वो सुबह मॉर्निंग वॉक पे गया तो कभी वापस नहीं लौटा। So let's learn a little more about today's case revolving around Gaurav Rai.